JAI HIND ARMY। तो कैसे हैं आप सभी लोग? आप सभी लोगों ने इतने सारे कमेंट किए, भैया जीएस का वीडियो कब आएगा, जीएस की स्ट्रैटेजी बताओ, जीएस याद नहीं होती, जीएस के स्कोर नहीं बढ़ रहा है, अभी तो मेंस में भी जीएस आना है, इतने सारे क्वेश्चन। तो आज सारे क्वेश्चन होने वाले इस वीडियो से सॉल्व। आपको पूरा वीडियो देखना है, मैं बताने वाला हूं कैसे मेरे प्री में 30 प्लस मार्क्स हैं, 30.5 मार्क्स हैं, मेंस में 39 मार्क्स हैं। तो जीएस क्या है, सबकी समस्या। पहली चीज़ तो आप ये समझो कि जीएस जो है वो सबकी समस्या है। अब जो चीज़ सबके लिए प्रॉब्लम कर रही है तो ठीक है ना, प्रॉब्लम जितना कर रही है सबके लिए कर रही है, हमें उतना स्कोर करना है जिससे हमारा सिलेक्शन हो जाए, तो उतना ही पढ़ना है जितने से हमारा सिलेक्शन हो जाए। लूसेंट पढ़नी है, नहीं पढ़नी है, कितना करना है, कौन सी बुक करनी है, सब बताने वाला हूँ, ठीक है। तो इस वीडियो को कंप्लीट आप देखो, मतलब ये समझो कि आपकी जीएस की टेंशन खत्म होने वाली है। सबसे पहले मैं बात करूंगा भाई पैटर्न क्या है, किस चीज के लिए हमें पढ़ना है। तो जीएस दो जगह आपको पढ़नी है, दो बार, मतलब अभी तो प्री आने वाला जुलाई में 25 क्वेश्चन आने हैं यहाँ पे। अच्छी बात यह है कि 25 ही क्वेश्चन मेंस में आने हैं आपके। डिफरेंस फिर कहाँ है? डिफरेंस ये है कि यहाँ पे क्वेश्चन आपका 2 मार्क्स का रहेगा, यहाँ पे जो आपका क्वेश्चन है एक वो 3 मार्क्स का रहेगा। तो यहाँ जो आपके टोटल मार्क्स रहेंगे वो 50, यहाँ पे जो टोटल मार्क्स रहेंगे वो 75। तो मेरे 50 में आए 30.5 मार्क्स, 30.5 मार्क्स सीजीएल 22 में प्री में मेरे मार्क्स हैं। तो अब ऐसा तो है कि बहुत दिन पढ़ाओ, क्योंकि अगर कोई जीएस के लिए बहुत ज़्यादा परेशान है कि हाँ जीएस पूरा हमें ख़त्म ही करना है, तो फिर उससे मतलब ये बहुत बड़ी गलती है उसके लिए, आप ये समझ लो, ठीक है। तो मैं वो वो चीज़ें बताऊंगा जो चीज़ें जो चीज़ मतलब मैंने फॉलो करी और मुझे रिजल्ट मिला, सिलेक्शन हुआ। क्योंकि अल्टीमेट गोल क्या है यार, सिलेक्शन हो। किस सेक्शन में कितने मार्क्स आ रहे हैं कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है। तो सिलेक्शन इंपॉर्टेंट है। अच्छा एक चीज़ और है कि जीएस में 50% का टारगेट जो है, मुझे ऐसा लगता है 50% टारगेट रखो आप। मेरे इसमें 39 मार्क्स आए। अभी मैं सब बताने वाला हूं कि मेंस का पेपर कैसा हुआ इस बार, क्या डिफरेंसेस आए, मतलब मेंस के क्वेश्चन में सब दिखाने वाला हूं एक एक चीज। आप देखिए ये, ये देखिए कैसे क्वेश्चन आए हैं, ये सारी चीजें हम लोग अभी बात करने वाले हैं। अभी पहले समझो, समझने वाली ये चीज है कि 50% का टारगेट रहेगा, मतलब प्री में हमारे बस 25 से 30 मार्क्स आ जाएं। मैं यहाँ वो सब आपसे नहीं बोलने वाला कि 40 प्लस टारगेट कैसे करें, 30 प्लस टारगेट, 50, बहुत लोग बोल रहे जीएस में 50 में 50 लाएं। भैया ऐसे लोगों को सबसे पहले तो देखना बंद करो। ऐसे लोगों को अगर आप देखोगे कंफ्यूज होगे, डिस्ट्रैक्ट होगे, भाई जीएस में इतने मार्क्स नहीं लाने हैं, नहीं, मतलब टॉपर के भी अगर देखो तो 35 मार्क्स ही होंगे मुझे लगता है, और आप टॉप कर जाओगे, ठीक है। तो अभी हमें वो चीज़ समझनी, मैं आपको थोड़ा डिटेल में एक बार और समझा देता हूँ कि जैसे प्री में हमारे 200 क्वेश्चन मतलब 200 मार्क्स हैं। अब 200 मार्क्स में अगर आप देखो तो 25 मार्क्स हम केवल जीएस से स्कोर कर रहे हैं, हमें टारगेट भी रखना है 125 मार्क्स का। जितने ज़्यादा है वो तो अच्छा है, लेकिन 125 मार्क्स का जिसका टारगेट है तो उसके लिए तो 100 नंबर ही बचे। भाई 25 आप यहाँ से ले रहे हो, तो अब उसके बाद क्या है कि हमारे कितने 150 में हमें 100 नंबर लाने। अब तुम्हें भी पता है कि यार जो मैथ, रीजनिंग और इंग्लिश है उसमें 150 में 150 भी लाए जा सकते हैं, लेकिन जीएस के लिए हम नहीं बोल रहे, ठीक है। तो यहाँ आप कितने भी मार्क्स लिया, जितने ले आओगे वो आपका क्या होगा, उतने ही मार्क्स बढ़ते चले जाएंगे। पर जीएस ठीक है यार, 50% आ रहे नंबर, एनफ है, चाहे मेंस हो चाहे प्री हो, और अच्छे से अच्छी पोस्ट आप ले लोगे। आप देखो मेंस में इस बार का जो क्राइटेरिया है 310 मार्क्स 320 मार्क्स में आपको बढ़िया पोस्ट मिल जाएगी। और अगर 40 नंबर हैं आपके तो जो बाकी 275 280 नंबर हैं वो आपको 315 में लाने हैं। तो हम वहां पे अपना एफर्ट लगाएंगे ना जहां पे रिजल्ट आने की संभावना ज्यादा है। ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूं, पहले मैं भी बोलता था कि यार जीएस में ज्यादा स्कोर करेंगे। ये क्वेश्चन देखिए इस बार जो मेंस में आए हैं, मैं ये इसलिए दिखाना चाहता हूं क्वेश्चन कि अब स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन जब टीसीएस पूछ रहा है तो जब स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन पूछेगा तो चाहे आपको जितना आता हो कहीं ना कहीं एक सर्टेनिटी नहीं आएगी कभी भी। अब जब मेंस में हम देख रहे हैं कि 1/3 की माइनस मार्किंग है तो वहां पे हम रिस्क नहीं ले सकते, ठीक है। आप देखो कैसे क्वेश्चन आए थे। ये क्वेश्चन आपको ऐसे क्वेश्चन देंगे, तीन स्टेटमेंट है और उसमें भी ए 1 2 3 1 2 3 करके पूछा जाएगा। ये देखिए सेम क्वेश्चन वैसे ही, ये ऐसे मी, मी, मतलब आपको मैच कराना होगा। मैच कराने में भी प्रॉब्लम यही कि आपको मान लो दो आते हैं कि ये आप ऐसे मैच करा दोगे, फिर दो में फंस जाओगे। तो भाई जीएस से मैं वो वो चीजें आज आपको बताने वाला हूं कि उतना कर लोगे सिलेक्शन हो जाएगा, टॉप भी कर जाओगे, पर उससे ज्यादा करने की जरूरत नहीं है। जितना मैं बता दूं, हम जो कह दें वही शनाखत है, आप बस ये समझो, ठीक है। तो अगला देखते हैं, ये देखिए और क्वेश्चन आप देखिए, सारे ऐसे ही क्वेश्चन आए थे इस बार। तो सब अब सब चीजें छोड़ के सीधा बात करते हैं काम की। इंग्लिश में मैंने आपको समझाया था, इंग्लिश में मैंने ये समझाया था कि जब हम पीवाईक्यू करते हैं, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जो अभी तक आए हैं लास्ट के 2-3 सालों में खासकर, तो हमारा सिलेबस अपने आप हो जाता है। सेम केस जीएस के साथ है। जीएस का सिलेबस करना हो चाहे पीवाईक्यू करना हो, बात सेम ही है, ठीक है। तो जीएस का सबसे पहला हमारा टारगेट है कि हम सिलेबस और पीवाईक्यू को निपटाएं। पूरा सिलेबस नहीं करना है, मैं बता रहा हूं कितना कितना करना, आगे सब कुछ समझाऊंगा। तो पहले आप ये सोच लीजिए कि हमें सिलेबस करना है, कैसे करना है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से।
अब उसके लिए सबसे पहले बात कर लेते हैं बहुत इंपॉर्टेंट चीज बुक की। बहुत लोग पूछ रहे हैं सर लूसेंट पढ़ना है भैया, लूसेंट पढ़ें कि ना पढ़ें। लूसेंट की सब बहुत सारी मतलब अच्छी चीज़ तो है, सब लोग बोलते हैं, लेकिन लूसेंट खराब कहाँ है ना, बहुत ज़्यादा है, मेरे हिसाब से बहुत ज़्यादा है। ऐसी ऐसी रिलेवेंट चीज़ें भी हैं जो एसएससी नहीं पूछता, इसलिए मैं कहूँगा एक आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन की कोई बुक ले लो, एक बुक कोई भी ले लो, बहुत सारी हैं बुक, ठीक है, और सारी अच्छी हैं। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन कोई डिफरेंट नहीं होता है। यहाँ पे जैसे हमने देखा, मैं आप, आपको समझाऊंगा, ये आपने एक प्रीवियस ईयर बुक ले ली, एक आप अब लूसेंट है आपके पास, है नहीं है कोई भी मतलब उसकी बुक है, लेकिन लूसेंट रहेगी, अच्छा रहेगा, लूसेंट बढ़िया है। अब लूसेंट की जगह क्या है, बहुत लोग शायद पेड कोर्स ले रखे हो, वो भी बढ़िया है। यहाँ पे आपको यूट्यूब भी हो सकता है कि आप किसी को यूट्यूब में फॉलो कर रहे हैं, वो भी बढ़िया है, ठीक है। मैं कोई चीज़ बोल नहीं रहा, लेकिन हाँ ये चीज़ इंपॉर्टेंट है कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन की बुक होनी चाहिए। ये दो चीज़ें रहेंगी। अब बात करते हैं सिलेबस की, ठीक है, समझो सिलेबस अब जीएस का है क्या, मतलब मेरे हिसाब से जितनी चीज़ें मैंने लिखी हैं, तीन चीज़ें समझो जीएस को। जैसे हमने इंग्लिश में देखा था ना कॉम्प्रिहेंशन, ग्रामर और वोकैब, वैसे ही यहाँ पे हमें देखना है कि जीएस में होता है स्टैटिक पार्ट, जीएस में होता है थ्योरी और जीएस में होता है करंट अफेयर। इसका क्या मतलब है मैं समझाता हूँ आराम से, एक एक चीज़ समझो। थ्योरी का मतलब होता है वो सारी चीज़ें जो एक तो फिक्स हैं, जहाँ थोड़ा बहुत कॉन्सेप्ट लगता है, चीज़ें रिलेट होती हैं। मतलब जब तक हम जैसे एंशिएंट जब पढ़ते हैं हिस्ट्री में, तो उसके बाद अगर मेडिवल पढ़ेंगे ज़्यादा सही रहेगा, मॉडर्न मेडिवल के बाद पढ़ेंगे ज़्यादा समझ आएगा। ज्योग्राफी में भी ऐसे ही है, ठीक है। तो चीज़ें क्या है रिलेट होके चलती हैं। साइंस में भी ऐसे ही है कि कुछ चैप्टर्स हैं, जैसे आप पहले स्पीड और जब तक डिस्टेंस मतलब वेलोसिटी वाला चैप्टर नहीं पढ़ोगे आगे आपको फोर्स नहीं समझ में आएगा। तो ये सारी चीज़ें मतलब थ्योरी पार्ट वो होता है जहाँ पे हमें क्या है एक सिस्टमेटिक वे से हम पढ़ते हैं। उसमें सब्जेक्ट क्या क्या हैं जो एसएससी पूछता है, हिस्ट्री, पॉलिटी, ज्योग्राफी, इकोनॉमिक्स और साइंस। कितना कितना वेटेज है मैं अभी सब समझाऊंगा आपको। स्टैटिक में देखो बहुत इंपॉर्टेंट है स्टैटिक भाई। वेटेज की अगर बात करो तो अगर 25 मान लो क्वेश्चन आने हैं आपके प्री में, अभी प्री की ही बात करते हैं, 25 क्वेश्चन अगर प्री में आने हैं तो मैं ये कहूँगा करंट अफेयर में 5 से 7 क्वेश्चन आते हैं आपके, कम भी हो सकते हैं। यहाँ पे आपके 10 क्वेश्चन तक भी आ सकते हैं, तो 10 और 15 और 10 क्वेश्चन आपके थ्योरी में आ सकते हैं। अब यहाँ स्टैटिक इतना ज़्यादा क्यों हो रहा है, स्टैटिक में 10 क्वेश्चन कैसे बोल सकता हूँ, इसलिए कि अब जो हिस्ट्री, पॉलिटी, ज्योग्राफी, इकोनॉमिक्स भी जो आती है एग्जाम में अपने एसएससी जो पूछता है वो भी स्टैटिक से रिलेटेड आती है, मतलब वो भी वो चीज़ें आएंगी जो करंट से रिलेटेड हों। तो बहुत ज़्यादा डिफ्रेंशिएट नहीं कर सकते, लेकिन हाँ पढ़ने में आसानी रहेगी, इस वजह से हम टॉपिक वाइज बांट लेंगे, अपना शेड्यूल बना लेंगे। स्ट्रेटजी वाली वीडियो में मैंने बताया था, टाइमलाइन समझ लो कि इस इस महीने ये करना है। देखो ऐसी चीज़ें हैं बढ़िया, इसको एक एक महीने में डिवाइड कर लो, 3 महीने आपके पास, एक एक महीना तीनों को दे दो, हो जाएगा। पहले थ्योरी निपटा लेंगे, फिर ये, फिर ये, ठीक है।
इन पे एक एक करके बात करते हैं। अभी ऐसे आपको बहुत ज़्यादा लग रहा होगा। सबसे पहले मैं बात करूंगा थ्योरी की। अब देखो, मैंने बोला था एक आपके पास प्रीवियस ईयर क्वेश्चन की बुक हो, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन की जो बुक हो रहेगी उसको हमने रख लिया अपने पास। अब समझो, हमारे पास लूसेंट है या किसी का आपने पेड कोर्स ले रखा है, आप यूट्यूब से देख रहे हो, आप कुछ भी कर रहे हो। सबसे पहला टारगेट, जैसे मैंने देखा पॉलिटी मुझे करनी है कि पॉलिटी को निपटाते हैं। पहला हमारा टारगेट होगा कि पॉलिटी के जो भी अभी लास्ट के दो तीन सालों में क्वेश्चन आए हैं, जो भी 400 के करीब, 500 के करीब जो भी क्वेश्चन आए हैं, उनको आप प्यार से एकदम आराम से पढ़ो। केवल एक बार नॉर्मल पढ़ो कि हाँ ये अमेंडमेंट से क्वेश्चन है, ये कॉन्स्टिट्यूशन के सोर्सेज से क्वेश्चन है, ये आर्टिकल से क्वेश्चन है, ये प्रेसिडेंट से क्वेश्चन है। पढ़ो केवल, जिससे आपको दिमाग में जब दो तीन बार पढ़ोगे ना प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, तो आपके दिमाग में खुद क्लिक होने लगेगा कि यार अमेंडमेंट बहुत इंपॉर्टेंट है, अमेंडमेंट कर लेना चाहिए। ठीक है, इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देख लिया। अब एक बहुत इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट, इसको तो भूल ही नहीं सकते कि नोट्स बना लो भाई, यही काम आती है पेपर टाइम, और कुछ काम नहीं आएगा। हाँ, कुछ चीज़ें हैं जैसे जो आपको लगता है वो इसमें हाईलाइट करते चलो, लूसेंट में है, इसमें है, लेकिन ज़्यादातर चीज़ें लिख के करो भाई, इसका कोई सब्सटीट्यूट नहीं है, लिख के ही करना सबसे सही मुझे लगता है। ओके, अब बात करते हैं कि हमने पॉलिटी का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देख लिया, लूसेंट में जाएंगे। ये सबके लिए, मैं केवल पॉलिटी के लिए बता रहा हूँ। लूसेंट में गए, जो जो मैं यहाँ प्रॉब्लम कर रहा है कि हाँ ज़्यादातर चीज़ें जब यार जैसे प्रेसिडेंट से दस क्वेश्चन आप करोगे ना, तो प्रेसिडेंट पूरा रेडी हो गया हमारा कि अब प्रेसिडेंट से क्वेश्चन ऐसे नहीं गलत होगा। लेकिन आपको लगता है कि नहीं अभी मुझे कुछ और मिल जाए, तो फिर आप इसको प्रेफर करोगे। फर्जी का कुछ नहीं पढ़ना लूसेंट से, लूसेंट में बहुत ज़्यादा चीज़ें हैं। ठीक है, टाइम अपने पास कम है और समय ज़्यादा हमें देना नहीं, क्योंकि मैंने क्वेश्चन दिखा दिया आपको मेंस में कि अगर आएगा भी तो आप कर नहीं पाओगे। बाकी बहुत सारे क्वेश्चन है, पंद्रह के करीब क्वेश्चन ऐसे आएंगे जो मतलब डुएबल हैं, पर दस के करीब ऐसे क्वेश्चन होंगे जो डुएबल नहीं होंगे, तो उनके पीछे हमें नहीं भागना है। तो लूसेंट से हम उसको देखेंगे, अपनी नोट्स में नोट्स बनाएंगे, उसको लिखेंगे उस टॉपिक को। आप मतलब सब्जेक्ट वाइज अलग अलग नोट्स भी बना सकते हो। तो अब बात करेंगे, ऐसे ही आपको क्या कर लेना है, ज्योग्राफी कर लेना है, ऐसे ही हिस्ट्री कर लोगे, ऐसे ही इकोनॉमिक्स, ऐसे ही साइंस। अब इसमें वेटेज आप कैसे पता चलेगा कौन सा कितना है, भाई ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में पूरा सब पता चल जाएगा कि यार देख रहे हो कि साइंस ज़्यादा है, साइंस से सात आठ सौ क्वेश्चन आए लास्ट तीन चार साल में, बाकी से कम आ रहा है, तो जिससे कम आ रहा है, जैसे इकोनॉमिक्स से कम क्वेश्चन आ रहा है, इकोनॉमिक्स नहीं पढ़ेंगे, तो वो चीज़ हमें पता चलती वहाँ से प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस। इससे क्या होगा, आपको कोई टीचर बेवकूफ़ नहीं बना सकता, कोई यूट्यूबर बेवकूफ़ नहीं बना सकता। आपको अपना दिमाग चलाना शुरू करना है। ठीक है, मैं आपको रास्ता बता रहा हूँ और डिसीजन आपको लेना, क्योंकि मैं ये हर वीडियो में बोलता हूँ, हमारा एक ही मकसद है कि आपको ज़्यादा से ज़्यादा इंफॉर्मेशन दें।
जिससे आप क्या है डिसीजन ले पाओ क्या आपके लिए सही है, आपकी स्ट्रेंथ आपके वीकनेस के अकॉर्डिंग, ठीक है। अब बात करेंगे स्टैटिक की, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसमें आपकी मतलब लूसेंट बहुत काम आने वाली है। लूसेंट मतलब फिर वही चीज़ रहेगी कि हम क्या करेंगे, यहाँ पे हमने प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में देखा कि स्टैटिक का जैसे ये पार्ट है, मान लो मैं कह रहा हूँ कि बुक एंड ऑथर, अब करीब तीन चार सौ क्वेश्चन बुक एंड ऑथर से आए हैं अभी लास्ट में, ठीक है। तो बुक एंड ऑथर से तीन चार सौ क्वेश्चन जब ऐसे ही देख जाओगे ना, वहीं याद हो जाएंगे आपको, उसी को चार पांच बार रीडिंग करनी है, तो इसकी ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। अब वो जो आपको याद हुआ है उसको अपनी नोट्स में लिख लेना है। तो ये बेस्ट तरीका है जीएस करने का। इससे क्या है, आप ज़्यादा भी नहीं करोगे और आपका जल्दी तैयार होगा। ऐसे ही आपको डेज, स्पोर्ट्स, मैंने सारे ये जो पीपीटी है, आप Telegram channel ज्वाइन करिए, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिलेगा, डिस्क्रिप्शन आप खोलो, वहाँ पे आपको लिंक मिलेगा और उस लिंक से आप पहले Telegram channel में जाओ, ये सारी पीपीटी मैं वहाँ दे दूंगा, जिससे आप क्या पढ़ते टाइम भी इसका यूज कर पाओगे, ठीक है। ऐसे ही सारे आप देख लो, जो जो टॉपिक्स हैं वो देख लोगे और अकॉर्डिंग टू उसी के आपने कर लोगे। अब बात करते हैं करंट अफेयर्स की, काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है। मतलब इसका रीज़न क्या है, अभी क्या है यूट्यूब में देखो करंट अफेयर के बहुत सारे वीडियोस होते हैं, हर आदमी करंट अफेयर पढ़ा रहा है, क्योंकि उससे क्या करंट अफेयर से लोग डराते हैं, ऐसा है नहीं। करंट अफेयर से मैंने पहले भी बताया था पाँच से छः क्वेश्चन और शायद आए भी ना, तो ऐसा भी हो सकता है कि क्वेश्चन भी ना आए। स्टैटिक बहुत इंपॉर्टेंट है, उससे ज़्यादा। तो करंट अफेयर जब उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, जितने टॉपिक मैंने लिख दिए ये यही टॉपिक इंपॉर्टेंट है, इसी से ज़्यादा क्वेश्चन आते हैं, क्योंकि करंट अफेयर का सिलेबस बहुत ज़्यादा वास्ट वास्ट है, हर टॉपिक से करंट अफेयर बनाया जा सकता है। भाई कोई भी टॉपिक है तो उससे कुछ ना कुछ तो इवेंट हो ही रहे होंगे, लेकिन इसको करें कैसे फिर, क्योंकि ये आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन का कोई फ़ायदा नहीं इसमें, मैं नहीं बोल रहा, इसको नहीं देखना है, आइडिया के लिए देख सकते हो, न लूसेंट में कुछ मिलना। तो इसके लिए एक आप कोई मैगजीन ले लो, एक आप कोई मैगजीन ले लो, एक मैगजीन जो आती है कौन सी, या तो सिक्स मंथली या तो अर्ली, या तो सिक्स मंथली ले सकते हो या अर्ली मैगजीन ले सकते हो। अब एक मिथ मैं और दूर करने वाला हूँ, बहुत लोग बोलते हैं कि लास्ट छः महीने का आ रहा है, एक साल का आ रहा, ऐसे नहीं होता। टाइम से करंट अफेयर का लेना देना नहीं, इंपॉर्टेंस से है। जैसे हमने देखा था कि नीरज चोपड़ा ने, जैसे अब हमें पता कि गोल्ड लेके आए, ठीक है, टोक्यो ओलंपिक में, अब वो घटना तो दो साल हो गया, लेकिन अभी क्या है वो इंपॉर्टेंट चीज़ है, तो हो सकता है वो आगे आ जाए। तो इंपॉर्टेंस के ऊपर होता है। लास्ट एक साल में बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती जो ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती हैं, जो आपको पता ही होनी चाहिए, वो भी आ सकती हैं, और जो कम इंपॉर्टेंट होती हैं वो कम समय की आती है, मतलब सिक्स मंथली। तो आप दोनों में से कोई भी मैगजीन ले सकते हो, उससे ये सारे टॉपिक कवर कर लो, हो जाएगा।
रही बात कोई टीचर देख रहे हो तो मैं ये कहूँगा शुरू में आप फॉलो करो, शुरू में आप फॉलो करो, उससे क्या होगा ना, टीचर को जब आप देखो तो वो टीचर को जब आप देखोगे तो वो आपके मन में एक इंटरेस्ट जगा देगा करंट अफेयर को लेके। एक बार इंटरेस्ट आ गया तो फिर हम अपने आप भी पढ़ सकते हैं। और नोट्स तो बनाना ही बनाना है, नोट्स उस मैगजीन से या तो डायरेक्ट भी पढ़ो या खुद से लिखो, क्योंकि होता क्या है, मैं हमेशा कहता हूँ लिख के पढ़ो, तो लिख के पढ़ ही रहे हो तो थोड़ा वही नोट्स में बना लो, थोड़ा कायदे से कर लो। आपको शुरू में तो लगेगा कि यार बहुत टाइम लग रहा है, मेरा दोस्त तो उसी में हाईलाइट करके पढ़ रहा है, लेकिन जब एक महीने बाद दो महीने बाद देखोगे ना तो आप उससे आगे निकल चुके होगे याद करने के मामले में, बोलने के मामले में, हर चीज़ में। और सिलेक्शन भी आप ही लोग हैं, क्योंकि आप लिख के कर रहे हो, आप याद भी करोगे, आपकी एक्यूरेसी अच्छी होगी, आप एग्जाम में अच्छा परफॉर्म करोगे। ठीक है, तो उसके बाद क्या है, हम ये सारे देख सकते हैं, उसी के अकॉर्डिंग आप देख लो, मैं सब समझा दिया हूँ। ठीक है, अब बात करते हैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चन। एक बुक मैंने बोला था, बुक ले ली, एक बार आप पूरा सब पढ़ ही चुके हो तो उसी बुक को बार बार पढ़ना है, और आपकी जो नोट्स है वो तो आप देख ही रहे हो, लेकिन एक अभी यहाँ इंपॉर्टेंट आ गया कि क्वेश्चन पढ़ना आसान है, क्वेश्चन को पढ़ना आसान है मतलब पढ़ पढ़ के कर रहे थे, अभी क्वेश्चन की प्रैक्टिस करनी है। तो प्रैक्टिस का मतलब सेट वाइज, और सेट वाइज कहाँ मॉक से करेंगे, तो मॉक से क्या है, सेक्शनल मॉक जो है वहाँ से भी हम एक अंडरस्टैंडिंग लेंगे कि हाँ हमें जब क्वेश्चन पेपर दिखेगा तो उसमें कितने करंट अफेयर के क्वेश्चन होंगे, कैसे आएगा क्वेश्चन पेपर, इसीलिए मॉक लगाते रहेंगे। मॉक लगाने से भी क्या है, एक आइडिया हमें मिलेगा कि हाँ ऐसे जीएस के पेपर हमें दिखेगा और उसके अकॉर्डिंग हम मतलब परफॉर्म करेंगे। और जहाँ ये हो गया तो अब revision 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 practice, मतलब मैं इसीलिए बोलता हूँ सिलेबस जितनी जल्दी खत्म होगा उतनी जल्दी हम रिवीजन और प्रैक्टिस शुरू कर पाएंगे। तो अब क्या है, यहाँ पे देखो नोट्स जो हमने बनाई थी उसी को बार बार पढ़ना है, उससे भी आपको कोशिश करनी कि उसको भी आगे आप रफ कॉपी में लिख लिख के ही पढ़ो। ठीक है, नोट्स जो आप बनाए हो वही आपके लिए लास्ट में काम आएगी। मैं अभी भी बोल रहा हूँ, पेपर के एक दो महीने, मतलब एक दो महीने क्या, एक हफ्ते पहले भी ना कोई बुक पढ़ने की ज़रूरत नहीं होती, जो अपनी नोट्स है वही सफिशियंट होती है। और दूसरा होता है मॉक्स। तो मॉक्स में कैसे, ये प्रैक्टिस करने के लिए है सेक्शनल मॉक। तो हम मॉक जब देंगे, सेक्शनल मॉक देंगे, उससे प्रैक्टिस हमारी होगी, 25-25 क्वेश्चन का देंगे, और जो हम पूरा मॉक देंगे जिसमें 100 क्वेश्चन होंगे उससे भी हमारी प्रैक्टिस होगी। तो रिवीजन प्रैक्टिस चलता रहेगा, लेकिन हाँ जीएस के लिए वही चीज़ है, कम करना है, कम। ठीक है, मैंने सारे मतलब दोस्त जो हैं टॉपर्स हैं उनसे भी मेरी बात होती, सब यही बोलते कि एक ही एडवाइस है जीएस के लिए, भाई रिसोर्सेज कम रखना, कम करो। मैथ जैसे आप थोड़ा ज़्यादा पढ़ लोगे ना तो उसका कहीं ना कहीं यूज कर लोगे। जीएस में ऐसा नहीं है, बहुत ज़्यादा पढ़ने गए ना तो भूल जाओगे जो बेसिक है, और कन्फ्यूजन ज़्यादा होगा। आप ऐसे क्या तुक्का भी सही लगाओगे जब कम पढ़ोगे, लेकिन बहुत ज़्यादा पढ़ोगे ना तो तुक्का लगाने में भी गलती होगी।
तो कम से कम पढ़ना है, समय कम है, एनर्जी कम है, बाकी सब्जेक्ट भी हैं, चार चार सब्जेक्ट पढ़ने मेंस के टाइम भी, तो अभी से वो आदत डालो। और आपको I hope मतलब समझ आया होगा, क्लैरिटी मिली होगी। फिर दोबारा वीडियो देखिए और कमेंट करिए, मतलब ठीक है पढ़ के तो कमेंट करके बताया करिए आपको और किन किन चीज़ों पे वीडियो मैं बना सकता हूँ। मैं पूरी अपनी कोशिश कर रहा हूँ आपको हेल्प हो, आप इसी बार 2023 में सिलेक्शन लो और अच्छे मार्क्स से सिलेक्शन लो, और सिलेक्शन तो फाइनल मैं करवाऊंगा ही करवाऊंगा, बस आप लोग जुड़े रहें और वीडियो सबको पहुंचाएं, मतलब सबको ये चीज़ पता चलनी चाहिए कि हाँ यार कम पढ़ना ही एक वे है, मतलब कम पढ़ना ही तरीका है सिलेक्शन लेने का, ठीक है। तो बाय आर्मी, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।